So hello everyone, welcome back to my channel. और आज हम लोग पढ़ने वाले हैं brachial plexus के बारे में। मीन्स अपर लिम्ब चालू कर रहे हैं। तो अपर लिम्ब में बेसिकली आपको क्या पढ़ना है, सबसे पहले मैंने टॉपिक सेलेक्ट किया brachial plexus के बारे में। मीन्स कि आपके जो ये पूरा का पूरा आर्म, मतलब कि पूरा का पूरा अपर लिम्ब है, अपर लिम्ब मीन्स अपना ये आर्म और फोर आर्म के बारे में, तो उसको कौन सप्लाई करता है, उसको कौन नर्व की प्लेक्सस सप्लाई करती है, उस नर्व के प्लेक्सस को हम लोग बोलते हैं brachial plexus. ठीक है, तो provides nerves of upper limb. Upper limb को जो नर्व्स अपर लिम्ब को जो नर्व सप्लाई कर रही है ना, अपर लिम्ब के जो नर्व्स हैं एक्चुअली बेसिकली उसी को हम लोग brachial plexus का नाम दिया। तो ये कहाँ पे होता है बॉडी में, ये समझ लो। ये देख रहे हो, यहाँ पे आपको दिख रहा है कि यहाँ पे ये हमारा अपर लिम्ब है, राइट, ये हमारा आर्म है। तो इसको ये पूरे का पूरा एक गुच्छा जो है नर्व का, वो इसको सप्लाई कर रहा है, राइट। तो इसी को हम लोगों ने नाम दिया है क्या, brachial plexus. अब ये brachial plexus है तो बहुत ही अजीब सा गुच्छा, लेकिन इसको थोड़ा सिंप्लीफाई कर दें तो इतना समझ में आता है कि ये हमारे ये स्पाइनल कॉर्ड से निकल रहा है। ये कौन से कौन से स्पाइनल कौन से कौन से सेगमेंट से निकल रहा है, तो सी फाइव से टी वन के सेगमेंट से निकल रहा है। इसी को हम लोग बोलते हैं रूट। क्या बोलते हैं, रूट। तो ये आ जाएगा C five, C six, C seven, C eight and T one. ठीक है, ये हमारा रूट हो जाएगा। अब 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 आगे क्या बात करें कि आखिर ये रूट फिर क्या, मतलब कि कैसे कैसे वो कंबाइन करके कौन क्या बना रहा है, तो उसको समझने के लिए ये बहुत ही सिंप्लीफाइड डायग्राम है, जिसमें हम लोग देखेंगे कि देखो सी फाइव और सी सिक्स मिल करके क्या बना रहा है। वैसे तो रूट्स मिल के क्या बनाते हैं, ट्रंक्स बनाते हैं, ट्रंक्स फिर डिवीजन्स बनाते हैं, डिवीजन्स कॉर्ड्स, और फिर लास्ट में वो ब्रांचेस दे देते हैं। ये तो तुमको ये ऑर्डर रखना पड़ेगा, ठीक है। अब अगर हम लोग बात करें कि सी फाइव सी सिक्स मिल करके कौन सा रूट बना रहा है, कौन सा ट्रंक बना रहा है, सुपीरियर ट्रंक बना रहा है। सी सेवन अपना अकेला क्या बना रहा है, मिडिल ट्रंक बना रहा है। और सी एट टू टी वन मिलकर के कौन सा ट्रंक बना रहा है, इंफीरियर ट्रंक बना रहा है। ठीक है, इतना तो समझ में आ गई आराम से, टू वन टू। ठीक है, उसके बाद ये जो ट्रंक है, हर एक ट्रंक क्या करेगा, दो डिवीजन्स पे बच जा रहा है। देखो हर एक ट्रंक दो डिवीजन्स पे बच जा रहा है, कौन कौन से, एंटीरियर एंड पोस्टीरियर। तो डिवीजन क्या हो गया यहाँ पे, एंटीरियर एंड पोस्टीरियर। अब ये जो डिवीजन्स हैं वो आपस में मर्ज कर जा रहे हैं। अब क्या कौन कौन सा किसके किसके साथ मर्ज कर रहा है, तो यहाँ देखो कि इसका ये वाला जो ये जो एंटीरियर का डिवीज़न है और इसका भी एक एंटीरियर डिवीज़न है, वो दोनों मर्ज करके बना दे रहा है कौन सा कॉर्ड, लेटरल कॉर्ड। कौन सा कॉर्ड, लेटरल कॉर्ड। ठीक है, अब इसका ये जो डिवीज़न है, कौन सा डिवीज़न, अगर ये एंटीरियर था तो ये कौन सा डिवीज़न बच गया, पोस्टीरियर। ये कौन सा डिवीज़न बच गया, पोस्टीरियर। और इसका भी एक पोस्टीरियर डिवीज़न मिलकर, मतलब तीनों के पोस्टीरियर डिवीजन्स मिलकर कौन सा कॉर्ड बना दे रहे हैं, पोस्टीरियर कॉर्ड। नाम में ही है ना, पोस्टीरियर डिवीजन्स मिलकर पोस्टीरियर कॉर्ड बना रहे हैं, और ये दोनों के एंटीरियर डिवीजन मिलकर लेटरल कॉर्ड बना रहे थे। ठीक है, इसके अलावा इसके अलावा इसका एक एंटीरियर डिवीजन बच गया, इसका एंटीरियर डिवीजन अकेला कौन सा कॉर्ड बना दे रहा है, मीडियल कॉर्ड। तो ये चीज़ समझना होगा कि तीन कॉर्ड्स बन गए, लेटरल, पोस्टीरियर एंड मीडियल। इसके अलावा अब ये कॉर्ड्स क्या करेंगे, आगे जाके ब्रांचेस देंगे और वो ब्रांचेस अलग अलग चीज़ों को सप्लाई करेगा। तो ये जो लेटरल कॉर्ड है ये ब्रांच देता है मस्कुलोक्यूटेनियस। उसके बाद ये और एक एक और छोटा सा ब्रांच देता है जो किसी और ब्रांच के साथ मिलके क्या बना लेता है, मीडियन नर्व। ठीक है, तो ये मस्कुलोक्यूटेनियस नर्व हो जाएगी। तो ये इसका ब्रांच दे दिया एक। पोस्टीरियर कॉर्ड क्या कर रहा है, दो ब्रांचेस दे रहा है, एक एक्सिलरी नर्व और एक रेडियल नर्व, ठीक है। और उसके बाद हमारा जो ये मीडियल कॉर्ड है वो क्या कर रहा है, एक ब्रांचेस के जो लेटरल कॉर्ड के ब्रांचेस और मीडियल कॉर्ड के दो ब्रांचेस मिलकर के मीडियन कॉर्ड मीडियन नर्व बना रहे हैं, और ये एक और ब्रांच दे रहा है जो अल्नर नर्व बना रहा है। तो ये बेसिकली अभी आपको डिफिकल्ट लग रहा है, लेकिन अभी धीरे धीरे करके इसको आस, ये आसान आपको लगने लगेगा। इसमें बेसिकली आपको बस ये डायग्राम ही रटना है, जिसमें आप जिसमें यहाँ तक रटना तो कोई इश्यू नहीं है, बस ये सब के नाम थोड़े से आपको याद होने चाहिए, ठीक है। अब देखो रूट्स जो हैं, जो मैंने अभी बताया ना, ये रूट्स ये रूट्स जो है ओरिजिनेट करते हैं सी फाइव से टी वन के बीच में। ये तो मैं बता दिया, ये जो स्पाइनल सेगमेंट सी फाइव से टी वन के बीच में ओरिजिनेट, मतलब सी फाइव से टी वन के स्पाइनल सेगमेंट ओरिजिनेट करते हैं। लेकिन कौन से दो मसल के बीच में ओरिजिनेट करता है, वो है स्क्लेनियस एंटीरियर, स्क्लेनियस मीडियस। तो ये एम सी क्यू में आ सकता है, इसलिए इसको याद कर लो। प्रीफिक्स्ड कोस्ट कॉर्ड जो होता है और पोस्ट फिक्स्ड कॉर्ड जो होता है उसका मतलब क्या होता है? प्रीफिक्स्ड मतलब कुछ चीज़ें पहले ऐड हुई है, मीन्स सी फाइव से पहले क्या आएगा, सी फोर आएगा, राइट, सी फोर आएगा। सी फोर यहाँ पे आ जाता है आपका एक्स्ट्रा, और यहाँ पे जो टी टू है ये टी टू नहीं आता, मतलब ऊपर आता है, तो इसको हम लोग प्रीफिक्स्ड कॉर्ड बोलते हैं। कभी कभी होता है कि सी फोर का भी इन्वॉल्वमेंट हो जाता है, इसको हम लोग प्रीफिक्स्ड कॉर्ड बोल देंगे। और कभी कभी क्या होता है टी टू का इन्वॉल्वमेंट हो जाता है जो टी वन के नीचे है, इसलिए हम लोग इसको पोस्ट फिक्स्ड कॉर्ड बोल देंगे। उसमें सी फोर नहीं आएगा, पोस्ट फिक्स पे सी फोर नहीं आएगा, सी फाइव से टी टू तक रहेगा, और प्रीफिक्स्ड में टी टू नहीं आएगा, सी फोर से टी वन तक रहेगा, ऐसा। और जो इसमें वो पोस्ट फिक्स में सी फाइव भी क्या हो जाएगा, थोड़ा सा रिड्यूस हो जाएगा साइज में। अब आ, आते हैं हम लोग रूट्स के बारे में पढ़ लिए, अब हम लोग पढ़ेंगे ट्रंक्स के बारे में। तो हमें पता है कि ट्रंक्स में सुपीरियर मिडिल इंफीरियर होता है, या फिर अपर मिडिल लोअर बोल लो। तो ये जो अपर है वो सी फाइव सी सिक्स से बनता है, मिडिल वाला सी सेवन से बनता है, लोअर वाला सी एट और टी वन से बनता है। डिवीजन्स में क्या हुआ कि हमने देखा कि ट्रंक क्या कर रही है, एंटीरियर और पोस्टीरियर डिवीजन से बढ़ जा रही है। तो ट्रंक सारी के सारी ट्रंक दो दो डिवीजन दे रही है, एक एंटीरियर एक पोस्टीरियर, एक एंटीरियर एक पोस्टीरियर, ठीक है। और, और यही एक इकलौता पॉइंट है जहाँ पे कोई ब्रांचेस नहीं निकलती। आप बोलोगे कि मैम यहाँ पे तो ये सारी ब्रांचेस निकल रही हैं, यहाँ पे भी तो कोई ब्रांचेस नहीं निकल रही, यहाँ पे भी तो कोई नहीं, एक्चुअली में ये लोग से भी कुछ ना कुछ ब्रांचेस निकलती है, लेकिन जो डिवीजन वाला पॉइंट है ना वहाँ पे कोई ब्रांचेस नहीं निकलती। अब कॉर्ड्स में आ जाओ तो name based on relations to second part of axillary artery. अब ये एक्सिलरी आर्टरी क्या बला है, तो हम लोग हम भी पढ़ रहे हैं brachial plexus के बारे में, तो यहाँ पे ही है हमारा एक्सिला, ठीक है। इसको मैं थोड़ा नीचे कर दूँ, यहाँ पे ही हमारा क्या है, एक्सिला है, ठीक है। इसी पोर्शन को, ये जो हमारा ये वाला पोर्शन है इसको हम लोग एक्सिला बोलते हैं। तो ये जो एक्सिला है तो यहाँ पे इसको सप्लाई करने के लिए एक एक्सिलरी आर्टरी भी होगी। तो ये जो एक्सिलरी आर्टरी है ना, कहाँ गया, हाँ, तो ये जो एक्सिलरी आर्टरी है उसी के उसी का जो सेकंड पार्ट है, उसका एक्सिलरी आर्टरी को हम लोग डिटेल में पढ़ने वाले हैं। तो उसी का जो सेकंड पार्ट है ना, उसके ही रिलेशन के साथ इसका नाम बनाया गया कि अगर वो एक्सिलरी आर्टरी के कोई चीज़ लेटरल में है तो उसको लेटरल कॉर्ड बोल दिए, उसके मीडियल में है तो मीडियल कॉर्ड बोल दिए, पोस्टीरियर में है, पीछे में है तो पोस्टीरियर कॉर्ड बोल दिए। तो एक्चुअली यहाँ पे ही एक्सिला है, यहीं पे brachial plexus जा रही है, तो उसी के हिसाब से उसका नाम रख दिया गया है, ठीक है। ये समझ में आ गया। तो ये जो लेटरल कॉर्ड है वो हमारा, अब लेटरल और मीडियल तो समझ में आता है कि अगर हमारी ये बॉडी है, ठीक है, ये हमारी बॉडी है, अगर इसको हम लोग मीडियली बांट दें तो जो चीज़ मीडियल के पास है वो हमारा मीडियल हो जाएगा, जो चीज़ थोड़ा दूर है मीडियन से, मतलब मीडियल लाइन से, मीडियल लाइन से जो चीज़ पास है वो हमारा मीडियल हो जाएगा, और जो चीज़ दूर है वो हमारा लेटरल हो जाएगा। ये चीज़ बस आपको याद रखना है, ठीक है। लेटरल और मीडियल मतलब क्या होता है, पोस्टीरियर तो पता ही है, कुछ एनाटॉमिकल टर्म्स होते हैं, तो ये सब। उसके बाद आते हैं हम लोग कि लेटरल कॉर्ड किससे बना था, anterior division of upper trunk और anterior division of middle trunk से। ये मैंने दिखाया ना कि इसके एंटीरियर और इसके एंटीरियर डिवीजन से बना था लेटरल कॉर्ड, ठीक है। उसके बाद मीडियल कॉर्ड किससे बना था, एंटीरियर डिवीजन और लोअर ट्रंक से। ये भी मैंने, एक मिनट, ये भी मैंने दिखाया कि इसके एंटीरियर डिवीजन से अकेला मीडियल कॉर्ड बन रहा है, और उसके बाद जो पोस्टीरियर कॉर्ड है तीनों के पोस्टीरियर डिवीजन से बना था, ठीक है। अब ये लोकेशन ऑफ पार्ट्स देख लो कि रूट्स जो होता है ना, रूट्स, ट्रंक्स, डिवीजन्स और कॉर्ड्स, ये कहाँ कहाँ पे एक्चुअली में लोकेटेड है। तो ये जो रूट्स है ये ऑसिपिटल ट्रायंगल में लोकेटेड है। वो ऑसिपिटल ट्रायंगल क्या होता है, तो ये नेक को हम लोग एंटीरियर पोस्टीरियर ट्रायंगल में डिवाइड करते हैं, जो हम लोग पढ़ेंगे हेड एंड नेक के चैप्टर में। तो अब जो पोस्टीरियर ट्रायंगल है हमारा नेक का, वहीं पे एक, एक ऑसिपिटल ट्रायंगल होता है, तो वहीं पे हमारी रूट ओरिजिनेट करती है, वहीं पे रूट आती है brachial plexus की। जो सबक्लेवियन ट्रायंगल है, सबक्लेवियन ट्रायंगल भी वो हमारे नेक का ही ट्रायंगल का पार्ट है, तो वहाँ वहाँ पे वो ट्रंक आता है। अभी फिलहाल नाम रट लो, फिलहाल इसका मतलब आपको कब समझ में आएगा, जब आप हेड एंड नेक वाला चैप्टर पढ़ोगे तब। डिवीजन्स डिवीजन्स हमारा एक्सिला से एंटर होने से पहले ये क्या कर लेता है, डिवाइड कर लेता है, डिवीजन्स बना देता है। और कॉर्ड्स कहाँ जाते हैं, कॉर्ड्स एक्सिला की तरफ ही जाता है, तभी तो इसका नाम जो था वो एक्सिलरी आर्टरी पे पड़ा था, राइट। अब ये ये जो पूरा टेबल है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टेबल है, जिसमें मैं जिसमें यहाँ पे roots, trunk, cords, lateral, medial and posterior सारे लिखे हुए हैं, उसके कितने ब्रांचेस होते हैं वो सब लिखे हुए हैं। तो ये जो ब्रांचेस है, या dorsal scapular nerve, long thoracic nerve, तो मैंने बताया था ना रूट से भी कुछ ब्रांचेस निकलते हैं, तो यही लिखा हुआ है डोर्सल स्कैपुलर और लॉन्ग थोरेसिक नर्व निकल निकलता है यहाँ से, तो लॉन्ग थोरेसिक नर्व को नर्व ऑफ बेल भी बोलते हैं। फिर ट्रंक है, ट्रंक से भी ब्रांचेस निकलते हैं, nerve to subclavius, suprascapular nerve. उसके बाद ये जो लेटरल, मीडियल और पोस्टीरियर से क्या क्या ब्रांचेस निकलते हैं तो वो तो मैंने बताया ही, और कुछ एक्स्ट्रा ब्रांचेस भी है, जैसे मस्कुलोक्यूटेनियस ही नहीं निकलता, लेटरल पेक्टोरल नर्व भी निकलता है, lateral root of median nerve, ये तो मैंने दिखाया था कि मीडियन नर्व का दो रूट है, एक लेटरल से आता है, एक नीचे से आता है, मीडियन से आता है, लेकिन ये एक्स्ट्रा आ गया ना लेटरल पेक्टोरल नर्व। उस तरह से मीडियल के भी बहुत सारे रूट हैं, देखो medial cutaneous nerve of arm, nerve of forearm, pectoral nerve, ulnar nerve, medial root of median nerve. अब बोलो कि इतना सब कुछ रटना पड़ेगा, अरे बहुत आसान है, देखो सिंपल है।
कि मस्कुलोक्यूटेनियस नर्व आपको याद हो गया, मेन चीज़ें याद हो जाएगी। लेटरल पेक्टोरल नर्व, तो नाम में ही है ना लेटरल और पेक्टोरल मतलब पेक्टोरल रीजन, ये जो हमारा पूरा ये रीजन है, ये हमारा कौन सा रीजन है, पेक्टोरल रीजन है। तो ये तो हमारा लेटरल पेक्टोरल नर्व है। उसके बाद ये मीडियन नर्व बनाता है, उसका एक रूट है, ठीक है। उसका मीडियल वाला क्या क्या क्यूटेनियस ब्रांचेस देगा, क्यूटेनियस मतलब जो स्किन को सप्लाई करे, ठीक है, स्किन को सप्लाई करे। तो ये आर्म के स्किन को भी सप्लाई करेगा मीडियल साइड, वो फोर आर्म के भी स्किन को सप्लाई करेगा मीडियल साइड। तो वही है medial cutaneous nerve of arm and medial cutaneous nerve of forearm. फिर जैसे लेटरल पेक्टोरल नर्व थी, एक मीडियल पेक्टोरल नर्व हो जाएगी। फिर मीडियल नर्व अपनी अल्नर नर्व देती है, ये तो हमने ऊपर देखा ही था। और फिर एक मीडियल नर्व देती है, वो भी हमने ऊपर देखा था कि लेटरल और मीडियल दोनों से मिला करके एक मीडियल नर्व बनती है, ठीक है। तो उसके बाद पोस्टीरियर का जो पोस्टीरियर अल्नर नर्व देती नहीं है, अल्नर नर्व कौन देती है, मीडियल नर्व देती है। लेकिन पोस्टीरियर को याद करने का तरीका है कि ulnar, U L N A R, U L N A R, ठीक है। तो upper subscapular, lower subscapular, nerve to latissimus dorsi, axillary nerve and radial nerve. तो ये स्कैपुलर रीजन जो पीछे स्कैपुला होती है हमारी, तो उसको सप्लाई करता है subscapular, upper subscapular, lower subscapular. Latissimus dorsi muscle होती है उसको भी सप्लाई करता है, तो nerve to latissimus dorsi. Axilla को सप्लाई कर रहा है तो एक्सिलरी नर्व हो जाएगी और रेडियल नर्व हो जाएगी। समझ में आ गया। और ये किसको किसको सप्लाई कर रहा है, मसल्स इनर्वेटेड, तो डॉर्सल स्कैपुलर नर्व किसको किसको सप्लाई कर रहा है, लॉन्ग थोरेसिक नर्व किसको सप्लाई कर रहा है। इसमें भी सबसे इंपॉर्टेंट जो है ना वो ये सब है, ठीक है। ये भले आपको याद ना हो चलेगा, लेकिन ये लेटरल, मीडियल और पोस्टीरियर के जो ब्रांचेस और उसको किसको किसको सप्लाई कर रहे हैं वो आपको याद होना चाहिए, ठीक है। ये हमारा पूरा का पूरा brachial plexus था। ये बहुत ही छोटा सा brachial plexus था जो, जो लोगों को पता नहीं क्यों नहीं समझ में आता है। तो अब इसके बाद इसका आते हैं हम लोग अप्लाइड एस्पेक्ट्स में, जो मैं नेक्स्ट वीडियो में कवर करूँगी। बाकी बता देना कि ये वीडियो कैसा लगा, ये मुझे कंटिन्यू करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। सो तब तक के लिए बाय बाय।